सबी को मेरा नमस्कार आज राम नवमी का परव है और एक भिन्न प्रकार के वातावरण में हम यह परव मना रहे हैं भगवान राम इश्वर के आउतार थे और सारी असुरी शक्तियों किसे संगर्श करते हुए उन्होंने उस समय मुल्यों की और मानो समाज की रक्षा की हैं आज हम एक बिन्न प्रकार के संकट से गुजर रहे हैं सारा विश्व का मानो समूह इस भयानक संकट से कहीं भयग रस्त है और कहीं उस आपदाओं को जेल रहा है आज की यह बिमारी संक्रमन की बिमारी हैं और इसलिए संक्रमन रोकना यही इस समस्या का समाधान है सभी प्रकार की शासन के द्वारा चिकित्सकों के द्वारा दी गई सुचनाओं का पालन करना इसी से हम इस आज के वर्तमान संकट से हम सब मुक्द हो सकते हैं और इसलिए आज इस राम नहुमी के पवित्र दिवस पर हम सभी लोग इस परकार का एक संकल्प लेकर चले कि एक आदर्श भारत का सब के सामने प्रस्तूत करते हुए ऐसे संकटों में संकटों से कैसे पार किया जा सकता है इसका एक आदर्श हमें विश्वक के सामने प्रस्तूत करना है इस घड़ी में देश्वर में सभी स्थानों पर राश्ट्रिय स्वयंसेवक संगर के स्वयंसेवक सेवा कारियों में लगे हुए हैं जैसी जैसी आवशक्ता ही दिर्मान होती है उस आवशक्ताओं की पूर्ती करते हुए आज देश्वर में हजारों स्वयंसेवक इस सेवा भाव से समाज की इस पीड़ा में समाज के साथ खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं आज लगबग दस अजार रस्तानों पर एक लाग से अधिक स्वयंसेवक बिन्द बिन्द प्रकार की आवशक्ताओं की पूर्ती करने में लगे हैं कहा जा सकता है कि इस योजना के तहद करीब करीब दस लाख परिवारों तक आज अपने संग के स्वयंसेवक किसे ने किसी माध्यम से पहुँचे हैं एक लाग से अधिक स्वयंसेवक बिन्द बिन्द प्रकार के सेवाकार्य और समाज जागरण के इस काम में बड़ी मातरा में सक्रिय है विशेशता बोजन सामगरी पहुचाना, सेनिट एज़र जैसी उपयुक्त वस्तूओं को लोगों तक पहुचाना चिकित सालय में जाकर सेवा देना इस प्रकार के कामों में लगे हैं मैं कुछ विशेश बाते इस तुमें बताना चाहूंगा महाराष्टर में कई जगों पर घुमन्तू जातियों की बस्तिया है आज उनका जीवन बहुत कठिनाईयों से गुजर रहा है स्तंग के सोहिंसवकों ने ऐसे कुछ स्तानों पर जाकर उनके भी भोजन इत्यादी की व्योस्ता करना प्रारब्ब किया है अभी तक कहा जा सकता है कि एक हजार तक सोहिंसवकों ने रक्तदान करते हुए एक चिकित साले की अवशक तक पूर्ति करने में एक पहल की है स्थान स्थान पर हम अनुभव कर रहे हैं इस सुरक शाप के विशे में लगे हुए करमचारी और उसी प्रकार स्वास्त सेवा में लगे हुए चिकित सक परिचारी काएं अन्य करमचारी वरग ये रात दिन मेहनत करते हुए और अपने समाज को इस लियमों का पालंग करने में और उनकों सुविधाय उपलुद कराने में लगे है ऐसे बंधों के और भी ध्यान देकर जहां जहां वो शिक्ता है वहाँ पर उन्हें भी भोजन, अलपहार और इत्यदी की व्योस्ता भी स्तान स्तान पर स्वंसकों के द्वारा आज चल रही हैं जागरन प्रचार के नामत नाते कई प्रकार के पत्रकों का मुद्रन करते हुए गरगर तक पहुचाने का प्रयास बस्तियों में, छोटे-छोटे समों में, परिवारों में जाकर समझाने का प्रयास इस प्रकार के और जागरन के काम में भी आज संग के स्वंसकों बड़ी मातरा में सक्री है अधिक ध्यान देने के आउश्यक्ता जो ध्यान में आ रही है अलग-अलग राज्यों में, अस्थाई रुप से मजदूरी करने के लिए, अलग-अलग प्रांतों से मजदूर आते हैं उनकी अवस्ता आज और बहुत ही चिंतनिया है अविश्वास और असुरक्षा के माहूल में वह कहीं कई स्थानों पर अपने घर के और जाने में लगे हुए है आज के इस वातावरण में उनका इस प्रकार से स्तलान तरण होना ये और अधिक घातक सिद्ध हो सकता है इसलिए हम सब लोगों को वचार करने की अवश्वास है कि इसे अस्ताई मजदूर निश्चिंत रूप से रहे समाज हमारे साथ हैं हमारे आवश्वास की पूर्ति यहां रहेकर हो सकती है इस पकार का विश्वास ऐसे बंदू के बीजा कर और दिरमान करने की अवश्चक्ता अनुवों में आ रही है। कैसे कुछ स्थानों पर नगरों से लोग अपने गाओं की तरफ गए। परन्तु गाओं में भी एक भे का वाता औरन होने के कारण कई बंदुओं को अलग-अलग गामों में ग्राम वासी परवेश करने से प्रतिबंदीत कर रहे हैं। मैं उनकी बात को गलत नहीं मानता लेकिन अगर ऐसे सभी बंदुओं के स्वास्त का परिक्षण गाओं में प्रवेश करते समय अगर होता है तो अधिक उपयुक्त होगा आज उन्हें गाओं के बहर ही अस्ताई लवस्ता में रहने पर मजबूर होना पड़ रहा है। यह भी चल रही है। ऐसे सेवा में लगे हुए बंदुओं के साथ हम मिल जुलकर किस प्रकार का सहीयोग कर सकते हैं इस पर भी एक विचार विमर्ष होने के आवशकता है। मैं समझता हूं कि स्थान स्थान पर कारेकरता इदिशा में भी आज प्रहत्त शील है। हम सब संगड़न के लोग हैं समाज को जोड़ने की बात करते हैं परतु वर्तमान समय में अपना लक्ष का स्मरण करने के लिए अपने घरों में रहकर ही स्थान स्थान पर अपनी नित्य प्रार्थना करते हैं। साथ ही परिवार में भी एक वाता और निर्मान करने का प्रयास हो रहा है कि जिसके करण संसकार भी प्राप्त होंगे, मनोबल भी बना रहेगा और आज के बाहर की परिस्तियों से परिवार के लोग इस संकट से बाहर निकलने के लिए सब प्रकार के सशक्त भाव से आगे बढ़ते रहेंगे, इस परिवार प्रभुदन के काम भी अलग-अलग स्तानों पर चल रहे हैं, अभी और दो सब्तह का समय हैं, इस दो सब्तह का इसी प्रकार की नियमों का पालं करने का इस्तिय बनी रही, तो मुझे विश्वास है कि दो सब्तह के बाद हम फिर एक बार स कामाने जीवन की और अगरसर हो सकते हैं आवशक्ता है इन सब प्रकार के बंदनों का नियमों का पालन करने का संकल्प हम सब लेकर चलें एक और बात कहना चाहूंगा कि इस आवस्ता में इस गड़ी में सेवा का कोई निश्चित सुरूप नहीं बनता है हम अपने अपने आस वो करने के लिए स्वयम सिद्ध होते जाएं इस घड़ी में भी कई प्रकार के सक्षम लोग सब प्रकार के साहता करने के लिए आर्थिक सहयोग होगा परिश्रम करने की बात होगी हमारे साथ आने के लिए तयार है कई जखस्तानों से सुझाव आ रहे हैं हम किस प्रकार का सेयोग कर सकते हैं राश्ट्रिय स्वयंसेवक संग के साथ काम करने का एक भाव समाज में आज दिखाई देता है इसका भी ध्यान रखते हुए ऐसे सारी शक्तियों को जोड़ कर आज के इस घड़ी में हम सब लोग जितना कुछ कर करना चाहिए उतना करने का प्रयास हम लोग करें आज भी बहुत बड़ी मातरा में कर रहे हैं ऐसे सभी स्वयंसेवक अभिनंदन के पात रहें आज यह संकट यह किस प्रकार का है इसकी भीशन्ता क्या है हम लोग सब समझ रहे हैं परंतु इस कालखंड में भी हिम्मत के साथ साहस के साथ परिश्रम पुरुवक विच समाज के लिए उपयक्त सिद्ध होगा मैं फिर एक बार इस परवक के निमित्त से फिर हम भगवान राम का समरण करते हुए इस संकट से बाहर हम निकल सकेंगे इस विश्वास के साथ आने वाले तो सब्ता हम इसी परकार के काम में लगे रहे हैं यही आप हम सब लोगों से अपेक्षा है समाज को भी जागरण करते हुए समाज भी इस कारे का सहवा की पने इसके लिए भी हम परहत्न करेंगे मैं समझता हूँ कि आज का यह राम नौमी का परव यह इसी परकार का संदेश समाज रक्षा का समाज की सेवा का समाज जागरण का संदेश आज हम सब को को दे रहा है मैं फिर एक बार इस परवक के संदर्व में इस परवक को लेकर आप समको मेरी शुपकामनाय प्रिशित करता हूं